नमस्कार, स्वागत है Jyotish Zara Hat Ke देख रहे हैं सूर्य का महापरिवर्तन। आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi। 13 फ़रवरी से 15 मार्च के बीच सूर्य कुंभ राशि में संचरण करेंगे। कुंभ राशि सूर्यदेव के पुत्र की राशि है, लेकिन इनके परम शत्रु की राशि है। बिल्कुल भी दोनों में नहीं बनता। ठीक उसी तरह जैसे आजकल के बाप बेटे, 36 का आंकड़ा। बाऊ कहन अरे फलनवा तनकी हऊ कमवा कैल हे रे, अब्बे होत बाय। फलाने काहे कहनी चीज, व्हाट्सअप यावत हुई है, व्हाट्सअप पे भिड़ा हुई है, तो कहीं अब्बे होत बाय लिया। तो फिर कहन बाऊ अरे फलनवा की है ना का रे, अब इतना देर के बाद हाँ हाँ जात है अब्बा करत है। और माने बाप है कि तीसरियों दाएं पूछ सकत है, लेकिन हमरे इस बाप तो दूसर के में लय सोटा अगवाड़ा पिछवाड़ा कुल चिक्कन कह दी। सूर्य शनि में कमोबेश कुछ ऐसे ही भाव रहता है, मतलब दोनों साथ कहीं हो ही नहीं सकते, एक दिन तो एक रात। ऐसी स्थिति में जब पिता पुत्र के घर जाता है और पुत्र उस दौरान सक्षम हो, क्योंकि मकर में अभी शनि मजबूत स्थिति में जा रहे हैं, तो फल बड़ा दिलचस्प हो जाता है, बड़ा क्रिस्पी टाइप का ये स्थिति आ सकती है। तो अब देखते हैं मेष से लेकर के मीन तक बेटवा घर बिखौदा बाप पहुंच के काव करी। सबसे पहले मेष राशि, आपके पंचम भाव के स्वामी होकर के सूर्यदेव एकादश भाव में आए हैं। निस्संदेह लाभ प्रभावित हो जाएगा, पैसा प्रभावित होगा, रुक सकता है। किसी को उधार दिए हैं तो वो पैसा फंस सकता है। लाभ को प्रभावित करेंगे, किसी भी चीज का लाभ, पढ़ाई का लाभ परीक्षा में फेल मतलब प्रभावित हुआ, लाभ होता पास होते। खाने का लाभ हाजमा गड़बड़, लूज मोशन शुरू। पंचम भाव पर इनकी दृष्टि है, ये दृष्टि सुग्रही है, तो लव लाइफ को बेहतरीन फ्लरिश करेंगे, बिल्कुल खिल जाएगा, क्योंकि मजबूती दे रहे हैं। एक डिवाइन अट्रैक्शन होगा, एक दैवीय चुंबकत्व पैदा होगा।
अब दो चार कमेंट आएगा, आज संतोषी जी मूड में हैं। <laughs> जब, जब हम कुछ सही में मूड में होते हैं तो आप लोग ऐसे पकड़ लेते हैं। तो एक बहुत तगड़ा सा चुंबकीय जो खिंचाव है, भाई अपने घर को देख रहे हैं, एक रिस्क है, भेद खुल सकता है। अगर, अगर भैया चोरी छुपे होई, खास तौर पे उनका जिनका extra material, material, extra marital sorry हाँ चलत होई उनके लिए तो बाप रे बाप प्रकाश मिला देगा ना, लाइट उस पर डाल दिया, सूर्य की, सूर्य की दृष्टि मतलब लाइट पड़ गई। बच्चों को लेकर के कुछ गुड न्यूज मिल सकता है। पंचम भाव बच्चों का भी होता है, तो ये सारी चीजें होने जा रही हैं। पुत्र रत्न की प्राप्ति, सूर्य पुरुष ग्रह है, तो अगर मान लीजिए कि किसी की मेष राशि है और इस बीच में कंसीव होता है तो पुत्र रत्न की प्राप्ति की संभावना रहेगी। ज्यादा हो गया मेष वालों का। वृषभ राशि, वृषभ राशि वालों के टेंथ हाउस में सूर्य की ये उपस्थिति है। दसम भाव पिता का है। अब भैया यहां पे तो बाप रे बाप पूछो ना, पिता पुत्र में जबरदस्त टकराव हो सकता है कि कोर्ट कचहरी तक भी हो जाए लेबल पर, जमीन जायदाद को लेके, पक्षपात को लेकर। तो दसम भाव से संबंधित पहली पीड़ा ये रहेगी। दूसरी पीड़ा, बॉस के साथ टकराव। टेंथ हाउस आपके कार्य क्षेत्र का है। प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने वालों के लिए खतरनाक स्थिति रहेगी। बॉस का ईगो हर्ट होगा और महिला बॉस है तब तो आप समझिए कि गए, आप गए। आगे दिनेशवा आया है आप लोगों का, तो उसी पर निगाह गई एक बार ऐसे। वृषभ राशि वालों के लिए कुछ मानसिक तनाव बढ़ेगा, कार्य क्षेत्र प्रभावित होगा। लाभ क्या देंगे? चतुर्थ भाव पे अपनी दृष्टि है, धन, अचल संपत्ति, वाहन का। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों के नवम स्थान पर यह स्थिति है। धार्मिकता के प्रति अरुचि होगी, यात्रा में चोट चपेट की संभावना है, लंबी यात्रा नुकसानदायक, व्यापारिक यात्रा नुकसानदायक, स्थान हानि करेंगे। लाभ क्या होगा? पराक्रम बढ़ा देंगे, मेहनत से आप भागेंगे नहीं तो थोड़ा बहुत निर्वाह योग्य मिल जाएगा। कर्क राशि अष्टम भाव में आए तो गुप्त रोग बढ़ा सकते हैं, दाम्पत्य जीवन में कटुता, पत्नी या पति के आयु में संकट, बीमारियों में वृद्धि, आर्थिक क्षति, पैसा कहीं फंसना, ब्लैक मनी उजागर हो जाना, इनकम टैक्स, सेल टैक्स की रेड संभव है। फायदा क्या होगा? परिवार में एक नन्ही सी किलकारी गूंजेगी, ठुमुक चलत रामचंद्र टाइप की। संतान का जन्म, कुटुंब की अभिवृद्धि, किसी का विवाह नहीं हो रहा था तो शादी की संभावना। सिंह राशि सप्तम भाव में उपस्थिति है, दाम्पत्य जीवन में विच्छेद होने की जबरदस्त संभावना, पार्टनरशिप टूट सकती है, पार्टनरशिप में चोरी पकड़ी जाएगी, मानसिक तनाव बढ़ेगा, माइग्रेन की स्थिति आ सकती है। फायदा क्या होगा? पर्सनालिटी एकदम से चमकेगी, शादी तय हो जाएगी, कुछ बड़ा, कुछ बहुत बड़ा गुड न्यूज आपको मिल सकता है, वाहन का सुख मिलेगा, अवार्डेड हो सकते हैं। ये सब फायदा क्योंकि लग्न को देख के चमत्कृत करेंगे। कन्या राशि आपके जन्मांक में छठे भाव में आएंगे, जितने दुश्मन थे आस्तीन के सांप सब उजागर हो जाएंगे, रुके धन की प्राप्ति होगी, शत्रु हंता योग बनेगा एक महीने के लिए, 15 मार्च तक के लिए। मानसिक मजबूती आएगी, बिजनेस में बेतहाशा वृद्धि होगी, बाहरी लोगों से लाभ मिलेगा, नुकसान कुछ है ही नहीं, थोड़ा बहुत पेट में जलन उलन होगा। तुला राशि आपके जन्मांक से पंचम में आए, ब्रेकअप की संभावना, गर्भपात की संभावना, मानसिक तनाव। फायदा क्या होगा? लाभ के सोर्सेस बढ़ जाएंगे, इनकम कई जगह से आएगा, रुके धन की प्राप्ति होगी, मानसिक मजबूती मिलेगी, पुराने विवाद खत्म होंगे। वृश्चिक राशि चौथे भाव में आएंगे दसमेश होकर के, अचल संपत्ति की प्राप्ति, मानसिक तनाव समाप्त, चल संपत्ति की प्राप्ति, वाहन का सुख, अवार्ड, पिता से कुछ विशेष लाभ, मां के स्वास्थ्य की चिंता, माता से कुछ विवाद हो सकता है। धनुराशि थर्ड हाउस में आए हैं, खूब मेहनत कराएंगे, नुकसान भाई बहनों से विवाद देंगे।
पैसे में सो सो रहेगा, पैसे से इनका मतलब नहीं है। यात्रा में विशेष लाभ होगा, धार्मिक यात्राएं हो सकती हैं, कहीं ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने जा सकते हैं, शक्तिपीठ पर भी माथा टेकेंगे। मकर राशि द्वितीय भाव में आए हैं, मसला वाणी का बनेगा, आंखों की प्रॉब्लम, वाणी से दोष, कुटुंब में विघटन, अलगा बिलगी, भाई भाई में डणवार पड़ जाएगी, डणवार कहते हैं पार्टीशन को, तो ये सब संभावनाएं बनती हैं। कुंभ राशि लग्न में बैठे हैं, मानसिक शांति देंगे, कुछ तनाव थे वो दूर होंगे। लग्न में आए हैं, थोड़ा बहुत झुंझलाहट हो सकता है, थोड़े शॉर्ट टेम्पर्ड होंगे, लेकिन फिर भी नुकसान नहीं होगा। सप्तम भाव को देख करके दाम्पत्य जीवन में एक बार फिर से चांस देंगे। जैसे तीन महीने से पतिदेव बिल्कुल अड़े थे कि नहीं नहीं डाइवोर्स चाहिए, तो एक और मौका दे देंगे, तो ये सकारात्मक होगा। पार्टनरशिप में समस्याओं का समाधान होगा, तो ये थोड़ा सा पॉजिटिव है। अंतिम राशि मीन आपके लिए एकादश द्वादश भाव में रहेंगे। द्वादश भाव में बैठ करके अनिद्रा की शिकायत रहेगी, नींद के टैबलेट्स लेने पड़ सकते हैं, कुछ अज्ञात भय आपको सताएगा, तांत्रिक क्रियाओं से आपको जूझना पड़ सकता है, भूत प्रेत ब्रह्म आदि का प्रकोप हो सकता है, कुछ नेगेटिव एनर्जी के इम्पैक्ट में आ सकते हैं, उसके प्रभाव में आ सकते हैं, इफेक्ट में आ सकते हैं। अच्छा क्या होगा? दुश्मनों का नाश होगा, धन की वृद्धि, रुके धन की प्राप्ति, इंटरेस्ट खूब अच्छा मिलेगा, जमीन बिकेगा, उसका लाभ होगा। क्या उपाय करना चाहिए सूर्यदेव को प्रसन्न करने के लिए? तो पूरी तरह सात्विक होइए, साग सब्जी का सेवन ज्यादा करिएगा और पिता का कहना मानिएगा, उनकी सेवा करिएगा, सूर्य आपका जरूर प्रसन्न होगा। हमें अनुमति दीजिएगा। सूर्य कवच, माफ कीजिएगा, सरस्वती औरा कवच मंगाने के लिए अभी भी मौका है, मंगाना चाहें तो नंबर आपके सामने फ्लैश हो रहा। लखनऊ, गोरखपुर, इंदौर, मुम्बई, पुणे मिल सकते हैं। नमस्कार, श्री राधे।